Akhil Bharatiya Congress committee के आह्वान पर हिमाचल कांग्रेस ने राजभवन के बाहर धरना प्रदर्शन किया। ये धरना प्रदर्शन अदानी समूह के खिलाफ था। राष्ट्रीय आह्वान पर हिमाचल कांग्रेस के पदाधिकारी और कार्यकर्ता राजभवन के बाहर जमकर गरजे। प्रदर्शन की अगुवाई हिमाचल कांग्रेस अध्यक्ष और मंडी संसदीय क्षेत्र से सांसद प्रतिभा सिंह ने की। इस दौरान प्रतिभा सिंह ने कहा कि केंद्र सरकार केवल अदानी और अंबानी समूह को फायदा पहुंचाने का काम कर रही है। उन्होंने कहा कि हर सेक्टर में दो ही पूंजीपतियों को आगे किया जा रहा है। बीते दिनों केंद्र सरकार का प्रेम जमकर अदानी समूह के लिए नजर आया। उन्होंने कहा कि सरकारी एजेंसियों पर अदानी के शेयर में निवेश करने का दबाव बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि संसद के बजट सत्र के पहले चरण के दौरान भी कांग्रेस लगातार इस बात को लेकर मुखर रही। आज से शुरू हो चुके संसद के दूसरे चरण के बजट सत्र में भी कांग्रेस इस मांग को लेकर मुखर रहेगी।
देखिए, केंद्र में एक ऐसी सरकार बैठी है जो कई मुद्दों को हमने बार बार उठाने की कोशिश की, पार्लियामेंट में भी बोलने की कोशिश की कि जितनी भी देश में आज कार्य हो रहे हैं, क्या अंबानी और अदानी रह गए, और भी बड़ी कंपनीज इसमें काम करना चाहती थी, पर सबकी अनदेखी करके एक ही कंपनी को ये काम, चाहे वो किसी भी कंस्ट्रक्शन का वर्क है, कोई भी है, वो इन्हीं को दिया जा रहा है। इसके लिए हमारा ऑब्जेक्शन था, जिसके बारे में हमने कई बार पार्लियामेंट में प्राइम मिनिस्टर से भी ये बात करने की कोशिश की और हमने धरना प्रदर्शन भी किया, पार्लियामेंट में भी उठाई, और उसी तरह से हमने जहां जहां भी संभव था अपनी बात रखने की कोशिश की, पर हमारी बात को अनदेखा किया गया। इसलिए आज हम ये मेमोरेंडम जो हमने गवर्नर साहब को दिया है, हम चाहते हैं कि ये राष्ट्रपति तक पहुंचे और राष्ट्रपति जी भी हमारी भावना से अवगत हो। हाँ, अब डिटेल में तो नहीं, बट रिटर्न तौर पे हमने अवश्य वो बात इसमें लिखकर गवर्नर साहब को दी है। एंड उन्होंने कहा है एज पर कॉन्स्टिट्यूशन मैं आपकी आवाज़ राष्ट्रपति जी तक पहुंचाऊंगा, और देखें अब राष्ट्रपति जी क्या उस पर निर्णय लेते हैं और क्या फैसला करते हैं। Internal matter, that is not for the press, please don't talk of these things. That is ठीक है, कोई रिप्रेजेंटेटिव है अपने इलाके का तो उसको अपनी मांगे रखने का उनका भी दायित्व होता है। उनकी कुछ मांगे थी जो हमने सरकार के समक्ष रखनी है और उसका समाधान करवाना है।
मैम, सेशन के लिए दिल्ली भी जा रहे हैं, लगातार आप हिमाचल की आवाज़ उठाते रहे हैं, तो अभी भी क्या मुद्दे रहेंगे विशेषकर दिल्ली में?
अभी भी हमने पिछली मर्तबा भी मैंने नेशनल हाईवे में जो काम चल रहा है उसमें बहुत सी अनदेखी हुई है, उसके बारे में मैंने वहाँ चर्चा की थी। इस बार भी कई मुद्दे हैं जो केंद्र से संबंधित है, उस पर भी मुझे चर्चा करने की आवश्यकता है और मैं वो जाकर अब विधानसभा पार्लियामेंट में टाइम भी लूंगी और उस पर चर्चा भी की जाएगी।
देखिए, आज अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के निर्देशानुसार हिमाचल प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने राजभवन के सम्मुख धरना प्रदर्शन किया और श्रीमती प्रतिभा सिंह जो हमारी प्रदेश की अध्यक्ष हैं, उनके नेतृत्व में श्री संजय दत्त जी जो हमारे राष्ट्रीय सचिव हैं, प्रभारी हैं, और हमारे हरीश जनारथा जी, नंदलाल जी, विनय कुमार जी जो विधायक हैं, रवि ठाकुर जी, हम लोगों ने जो है देश के महामहिम राष्ट्रपति को गवर्नर महोदय की मार्फत जो है ज्ञापन सौंपा। आप लोग जानते हैं कि पिछले दिनों एक बहुत बड़ा स्कैंडल सामने आया कि हमारी जो SBI है और LIC है, उनसे ज़बरदस्ती निवेश जो है अडानी साहब की कंपनी में कराया गया और बाद में जो फाइनेंशियल मैटर्स को देखती है कंपनी हिडनबर्ग, उनके खुलासे के बाद अडानी की कंपनी के सारे शेयर गिर गए। इससे जो है करोड़ों का चूना जो है LIC और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को लगा। ये बहुत चिंता का विषय है। जो भी सरकारी उपक्रम है उन्हें बेचने की साजिश हो रही है। पिछले दिनों आपने देखा कि बहुत सारे सरकारी संस्थानों को बेचा गया और जो मुनाफे में चल रहे थे जैसे LIC, उस पर भी कहीं ना कहीं दबाव बनाया गया कि वो जो है अडानी साहब की कंपनी में निवेश करे। तो ये मैं समझता हूँ आज़ाद भारत का सबसे बड़ा घोटाला है। संसद में भी ये मांग उठी कि खुलासा होना चाहिए और संसद में कांग्रेस पार्टी और तमाम विपक्षी दलों ने ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी की मांग की, संयुक्त संसदीय समिति की मांग की, क्योंकि पूर्व में आपने देखा होगा जब बॉफर्स का मामला था उस वक्त भी JPC बनी और बाद में सारे आरोप जो है झूठे पाए गए और अभी सरकार जो है JPC की मांग से डर रही है। और आप लोग जानते हैं कि JPC उसमें तो तमाम पार्टियों के सांसद होंगे, कांग्रेस के भी होंगे, भाजपा के भी होंगे और दूसरे जो विपक्षी दल है उनके भी सांसद होंगे। तो सरकार अगर इतनी पाक साफ है, अगर सरकार का दामन इतना साफ है, तो सरकार ज्वाइंट पार्लियामेंट्री समिति के गठन से क्यों डर रही है? तो इसे लगता है कि कहीं ना कहीं दाल में काला है। तो हमने आज ये मांग की है, पूरे देश में कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं ने राजभवन के सम्मुख धरना प्रदर्शन करके ये मांग की है राष्ट्रपति महोदय से कि इसकी पूरी जांच होनी चाहिए और जल्दी से जल्दी जो है ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी जो संयुक्त संसदीय समिति है उसका गठन होना चाहिए, जांच होनी चाहिए ताकि जो सच्चाई है वो जनता के सामने आ सके।
Himachal plus news के लिए शिमला से पुष्पेंद्र चौधरी की रिपोर्ट।